अभिनेता sushant singh rajput ने 14 जून 2020 को अपने फ्लैट में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली थी। इसके बाद लोग सवाल से परेशान हैं कि आखिरकार ऐसा क्या हो गया था जिससे कि इस अभिनेता को ये कदम उठाना पड़ा। अब ये सच है कि वो हमारे बीच नहीं है, अब बची हैं तो सिर्फ उनकी यादें इनकी फिल्मों के रूप में। हाल ही में इनकी आई फिल्म छिछोरे, जो एक सफल फिल्म रही थी, जिसके बाद ये अपनी एक और नई फिल्म लेकर आने वाले थे जिसका नाम है दिल बेचारा, जो जल्द ही रिलीज होने वाली है। आज हमारी इस वीडियो में हम आपको आखिरी तक बताएंगे फिल्म दिल बेचारा के बारे में सारी जानकारी कि आखिर कौन है इसमें, स्टार कास्ट क्या है, कहानी क्या है और फिल्म कब तक आएगी। अगर आप भी इन सभी बातों को जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए और साथ ही sushant सर के लिए हमारी इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर बात करें इस फिल्म के स्टार कास्ट की तो फिल्म में मेन लीड में sushant singh rajput बने हैं मैनी और उनके अपोजिट एक्ट्रेस हैं संजना सांघवी। साथ ही फिल्म में सैफ अली खान का भी एक इम्पॉर्टेंट रोल है जिसे मुकेश छाबड़ा सीक्रेट रखने वाले थे, लेकिन पहले ही फिल्म का ये सीक्रेट खुल गया। sushant singh rajput की आखिरी फिल्म दिल बेचारा कोई लव स्टोरी नहीं है, बल्कि एक लव स्टोरी से कहीं बढ़कर है। इनकी ये film Hollywood film the fault in our stars की हिंदी रीमेक बताई जा रही है, जिसकी कहानी दो ऐसे कैंसर पीड़ित कपल की है जिन्हें मालूम है कि उनका अंत खुशहाल नहीं, लेकिन फिर भी उन्हें एक दूसरे से प्यार हो जाता है। इस फिल्म के हिंदी रीमेक को डायरेक्टर मुकेश छाबड़ा डायरेक्ट करके अपने निर्देशन करियर की शुरुआत कर रहे हैं। उन्होंने इस फिल्म की कहानी को मैनी और कीजी नाम के दो कैरेक्टर्स पर बनाया है। कीजी और मैनी की लव स्टोरी जमशेदपुर से शुरू होती है, जहां थायराइड कैंसर से लड़ रही कीजी अपनी मां के सपोर्ट ग्रुप में शामिल होने आती है, जहां उनकी मुलाकात मैनी से होती है, एक ऑस्टियोसर्कोमा से पीड़ित इंसान जिसके जीवन जीने का नजरिया अलग है और मौत को आए दिन धोखा देता रहता है। दोनों मिलते हैं, दोनों की पसंद नापसंद भी मिलती है, दोनों को किताबों से लगाव है, दोनों में एक ही डर है और दोनों दिल को छू जाने वाली बातें करते हैं। दोनों पल भर के लिए भी एक दूसरे से अलग नहीं रह सकते। वहीं किसी एक दिन मैनी को एक बुक देती हैं जिसमें लिखी कहानी का कोई अंत नहीं, जिसे मैनी स्वीकार नहीं करते। बस यहीं से शुरू होती है एक जर्नी उस अंत को बदल पाने की और एक दूसरे में प्यार ढूंढ पाने की। हालांकि पर्दे पर इस फिल्म की कहानी की एंडिंग हैप्पी है या सैड, इसका पता तो फिल्म रिलीज के बाद ही चलेगा। लेकिन अगर बात करें फिल्म की रिलीज डेट की तो वैसे ये फिल्म पिछले साल नवंबर में ही रिलीज होनी थी, लेकिन कई वजहों से ये रिलीज ना हो सकी और 8 मई तक इसकी रिलीज डेट बढ़ा दी गई, पर उस टाइम पर भी ये फिल्म रिलीज नहीं हुई। इसलिए अब 20 जुलाई को इस मूवी को डिज्नी हॉटस्टार पर रिलीज करने का प्रपोजल दिया गया है। लेकिन अब फैंस की डिमांड बढ़ने लगी है कि इनकी इस फिल्म को वो बड़े पर्दे पर देखना चाहते हैं। अब ये ओटीटी पर रिलीज होगी या फिर बिग स्क्रीन पर, ये तो बाद में पता चलेगा।
तो दोस्तों, क्या आप भी चाहते हैं कि फिल्म थिएटर में रिलीज हो और हमें अपनी राय आप कमेंट बॉक्स के जरिए ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड से जुड़ी ऐसी ही लेटेस्ट खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।